नमस्कार स्वागत थे आप सबका हमारे खास कारिकम तरकश में और आज हमारे साथ हैं हर्याना के मुख्यमंत्री मनुहलाल खटर साथ साथ फर्शिये एमल खटर गेर जाठ हैं और पंजाबी समुदाय से हर्याना के पहले मुख्यमंत्री हैं खटर पहली बार विधायक निर्वाचित हुए और पार्टी ने उन्हें सीधे मुख्यमंत्री की कुर्सी पर बिठा दिया मनुहर लाल खटर का जन्म पांच मई 1954 में रोहतक के निदाना गाउं में हुआ था खटर का परिवार 1947 में भारत पाक बटवारी के समय पाकिस्तान से भारत आ गया था खटर ने रोहतक के पंडित नेकी राम शर्मा कॉलेज से दस्वी पास की थी उन्होंने दिल्ली विश्व विद्याले से ग्रेजूशन की डिग्री पूरी की 1976 में वह RSS के संपर्क में आये 1980 में वह संग से पूर्ण कालिक तौर पर जुडे खटर को 1994 में हर्याना बीजेपी में प्रदेश संग अठान मंतरी की जिम्मेदारी सोपी 2002 में पार्टी ने उन्हें जम्मू कश्मीर का प्रभारी बनाया लोक सभा चुनाव में खटर को हर्याना में चुनाव अभ्यान समिती का अध्यक्ष बनाया गया था 60 साल के खटर प्रदान मंतरी नरेंदर मोदी के करीबी मने जाते हैं सर स्वागत है आपका सबसे पहले तो हर्याना में पहली बार बीजेपी अपने दम पर मैं कहूंगी सत्ता में आत्राविस हुई है क्या आपका रोड मैप है? क्या आपने भविश इसका जो समारने का जिम्मा लिया है? उसकी सूरत उसका कुछ किस तरीकी की तस्वीर होगी? देखिए सचान साब हम लोग का अपना एक हर्याना के विकास को लेकर के एक सपना है और हर्याना में इस समय तक जितना भी 48-48 साल का जो शाशन रहा है उस शाशन में कभी कोई दिशा नहीं रही बले कुछ काम चोटे मोटे विकास के हुए होंगे लेकिन एक दिशा हिंता यह हमको जो धान में आती है जिसमें हर्याना का एक समय क्विकास हो हर्याना के लोग अपने आपको हर्याना की एक यूनिट मान करके हर्यान मीं इस नाते से पैचान बनाते हों कहीं जाती पाती का नारा लगता है कहीं ब्रिस्टाचार्थ को ले करके इतनी आसंतोश इतना है उसमें कुछ लोग के जिनके घर भर गए तो यहां तक भर गए का टालिकाएं खड़ी कर गए आज ऐसे लोग भी जिनको दोसमें का भूजन मिलता नहीं है रोजगार के नाते किसी प्रकार के रोजगार की कोई व्यक्ति को गारंटी नहीं है कि मुझे कुछ काम मिलेगा कि नहीं मिलेगा शिक्षा इस नाते से लोग का कोई स्तर नहीं है और शिक्षा के भावन बन गए है लेकिन वहां शिक्षक नहीं है शिक्षक भी अगर हैं तो बच्चे माँ जाते नहीं हैं आज प्रवाइट संस्थाओं ने शिक्षक के उपर अपना कबजा सा बना लिया है उनको व्यवस्ता में लाना और जहां तक जंता के शंतोश की बात हैं उसको पारदर्शी शाष्न में पैदा करेंगे जहां तक व्रिष्टाचार की बात है उसके अंदर बिल्कुल ट्रॉलेंस नहो ना जनता में ना लीडर्स में हो ना बाकियों में हो ऐसी हम स्थिती पैदा करेंगे किसान और यहां की खेती एक बड़ी उपलब्धी के तोर पर थी यहां का प्रोडक्शन अपने आप में रिकॉर्ड इस तर पर हुआ करता था आज इसकी पहँचान उची उची इमारतों और मैं कहूं कि पॉश कुछ इलाकों तक सिम्टे विकास को लेकर जाना जाता है एक uneven विकास, असंतुलित विकास की बात होती है, कैसे असंतुलित विकास के पत से हटा कर आप प्रदेश को संतुलित विकास यानि की गाउं और शेहर बरावरी एक दरजे पर ख़़ड़ा करेंगे जहां विकास हुआ है वो अच्छी बात है लेकिन वही अगर संतुलती विकास होता तो और आनंदा आता इस विकास में अटाले कायं भी कही जा सकती है इस विकास में व्यक्ति की परक्राप्टा इंकम भी कही जा सकती है इस विकास को अलग-लग एरिये के साब से देखें तो ह आज भी धान में हैं, आती हैं, और एक विकास ऐसा है, जो एक पिछले जिले, जिसको कह सकते हैं, फत्याबाद जिला है, सिरसा जिला है, इसार जिला है, कैथल जिला है, जीन जिला है, भीवानी जिला है, ये एक वेल्ट ऐसी पस्चेम हरियाना की है, कि इसको इस नाते से अल बात हो सब विस्ति से उन सब क्षित्रों में जो अभी पिछला है उसको आगे लाएंगे और कभी का जाता है कि यह एडवांटेज होती है लोकेशनल एडवांटेज उस उनाते से हमारे पूरू के सरकारों ने ऐसे तरक देने शुरू किया हम कहते हैं कि अगर लोकेशनल एडवांटेज की बात करनी है और जिसमें से कहते हैं गुडगावा के विकास अच्छा हुआ गुडगावा और साथ में बेवात एडवानिंग यानि एक जगाँ पर कैप्टा इंकम ऐसा का विजन के सारी चीज़ें कैसे वैसे सरकार हम को चलानी है यह उनका मोटिव रहा है लेकिन इससे पहले कि सरकारों की दावे हुआ करते थे कि जितना जमीन का अद्गरहन हर्याना जैसे राजबे हुआ है शायर ही देश के किसी दूसरे राजबे हुआ हो लेकिन उस अद्ग या फिर उस मुआफ़े का पैसा या विकास के लिए जो योजनाओं आई थी उसी मट करेंगी कुछ घरानों तक कुछ परिवारों तक कैसे आप बदलेंगों से योजनाओं को सामने रख करके यहां अधिगरन नहीं किये गए यहां अधिगरन इसलिए किये गए कि उन योजनाओं को दिखा कर अधिगरन करो अधिगरन होने के बाद उस में से जितना गड़बड की जा सकती है उतनी गड़बड करो असी हजार एकड अधिगरन की गई और असी हजार में से लगबग साट सतर हजार एकड छोड़ दी गई जहां योजनाओं के लिए जितना रखनाओं तरह तो न रखा और बाकी सेक्शन चार होने के बाद छोड़ दो सेक्शन 6 होने के बाद छोड़ दो इवन सेक्शन 9 अवार सुनाने के बाद जमीने छोड़ दी गई और प्राइविट बिल्डरस को दे दी गई यह हमरे अकड़े है रिकॉर्ड्स है तो उसमें से अनाप शनाप तरीके से डस्टाचार के माद्यम से उसमें के कुछ अपने घरों को भरने का एक उदेश्य सामने रहा है उस सारी चसें सामने आ रही है बहुत हमकोश कायgor भल रही है उसमें जाच कराएंगे जाच कराने के बाद जो जनता का पैसा है जनता का हवाले होना ही चाहिए क्योंकि चेनाओ से पहले एक बड़ा मुद्दावाना था, जमीन अद्ग्रहन का लेकर, एक बड़े बिल्डर कमपनी और एक बड़े राजितिक परिवास जोड़े शक्स का नाम सामने आता रहा, उस मसले पर किस तरीके से आपकी सरकार आगे बढ़ रही है। चाहे CLEO की बात है, चाहे अधिगर्ण की बात है, अधिगर्ण भी जितने होंगे, वो एस पर सिस्टम रूल होंगे, जनता की जहां आवशक्ता होगी हमको उनकी अप्स, यानि कंसेंट लेने की, वाँ जनता की कंसेंट लेंगे, जो ज़रूरी आवशक्ताओं के अधार के इस पर नियम, इस पर रूल, वो जो अधिगर्ण करने के बात होगी, उसमें सीधा अधिगर्ण करेंगे, और हम अपने भी भागों कहेंगे, सीधा भी किसानों से जमीने वो खरीदें, इसलिए किसान का जबरस्ती कोई अधिगर्ण नहीं किया जाएगा, और एक पारदर् सिधा जनता के सामने विशे जा करके रखेंगे, इस परफस के लिए ली गई थी, अब इस परफस के लिए अगर जमीन ली गई है, वहां नहीं वो काम हो रहा, तो हम जनता को वापस भी करेंगे, जनता चाहाएगी कि वापस नहीं लेना, इसको बदल सकते हैं, तो हम बदल दूसरे आपके और भी नियम होंगे ताकि जो भी एक दो लूप होल्स बचते हैं उनको आप और मैं कहूं कि टाइड कर सकें एक दम पारदर्शी होगा क्योंकि केंडर सरकार ने कानूर बनाया है उसमें प्रदेश के लिए बहुत सा स्कोप छोड़ा है कि प्रदेश इसमें कुछ और भी जोड़ना घटाना चाहे तो जोड़ घटा सकते हैं इसलिए ये एक ऐसा कानून है जिसको हम कहते हैं कानून है इसलिए जनता को जिसमें तकलिफ नहीं होगी ऐसे सब काम करेंगा एक बड़ी चीज आती है जो कि पिछले मैं कहूं कि तीन दशक में दिखी है हरियाना में और शायद आपने उस पर जरूर गौर किया होगा सत्ता में आने के बाद कि हुडा जैसी संस्ता जब अपने जमीन को निकालती है या प्लाटिंग करती है फ्लैट निकालती है बाजार भाव पर उसके लिए कई गुना जादा उमीरवार आते हैं फिर ऐसी क्या जरूर पढ़ती रही स्राज में कि उसने अपनी जमीनों को प्राइविट बिल्डर को बेचा और बिल्डरों ने मोटा मुनाफ़ा कमाया जब किस सरकारी संस्ता चाहती तो आदमियों को इस तस्ते घर और खुद एक मुनाफ़ा कमा सकती थी ये प्रशन मेरा भी है आगर क्या जूरूत पड़ी थी तो उन सब चीजों को हम ठीक करेंगे हम सबसे पहले तो अपने हरियाना के नागरिक को हर एक को मकान मिले सबसे पहले हमारी प्राथमिकता है अफोर्डेबल हाउसिंग वो उसमें प्राइविटी बिल्डर आते हैं उनको भी कहेंगे अगर प्राइविटी बिल्डर उसमें नहीं आते हैं तो वारी सरकारी संस्ताएं हैं चाहे वो हाउसिंग बोर्ड है हुड़ा है ये सब विभा आएंगे उसके अदर open auction की बात भी हो सकती है उसमें CLU एक आदमी मांगता तो पारदर्शी तरीके से हम दूसरों को भी कहेंगे कि किसी को CLU की और आवशकता है तो उसनाते से वो भी ले सकता है एक open competitive तरीके से काम करने में उसको आपती नहीं है लेकिन जो होगा वो पारदर कि क्या सिंचित जमीन उपजाओ जमीन पर सरकार कोशिस करेगी आगे बढ़ने की या फिर पहली सरकारों से अलग आपका रुक यह होगा कि किसानों को उनकी जमीन के उपजाओ जमीन के लिए प्रोटसाहित किया जाए उत्पादन बढ़ाया जाए और जो गैर उपजाओ हैं अगर जरुत पढ़ती है तो उसकी तरफ ध्यान दिया जाए विकास यूजनाओं को लेगा है हमारी नीती है हमारी पार्टी की नीती है सरकारों के नीती है कि जो कम उपजाओ जमीन है उसी को अधे गयान करके और जितनी इस परकार की सेवाएं है या इंडस्ट्री है या बाकी सब आवशकता के अनुसार जो चीज जमीन पर उपयोगी होगा उसको उनी स्थानों पर ले जाएंगे जहां कम जमीन उपजाओ है जैसे उदाण के लिए बिवानी जिला बिवानी जिले में में अधर जिले में ऐसा बहुत ख्षेतर है जिसमें उपजाओ जमीन उतनी नहीं है जिदनी बाकी जिलों में है तो अभी सवरूर जाके कुछ प्रोजक्ट लगाने के लिए मरे पास लोग आए उनको मने का ठीक है आपको जमीन चाहिए तो ऐसे जगाओ पर जहां कम उपजाओ होगी होगी उसकी जहां आफशकता होगी होगी उसकी जहां आफ कि पीड़ा आपने चरम पर देखी है किस तरीके से आप निराज में देख रहे हैं जो रहत काम चल रहे हैं या फिर जो मैं कहूं कि एक मुआज़ी को लेकर एक बड़ी राजनी तिक जंग मैं कहूं छुरती नजर आ रही है देखिए पहली बात तो कि मुआज़ा हमने इस साल ये मुआज़े की राशी दी नहीं जाती थी बलकि यहां तक कि मुआज़े का यानि गिरदावरी करते समय नीचे ये मेसेज दिया जाते थे इससे ज़्यादा आप लोग ने गिरदावरी में अपना नुकसान देखाना नहीं है और उसका प्रिणाम क्या होता था पिछ कि किसी को इससे ज़्यादा बताया ही ना जा सके पहली बार इस बार जो नुकसान हुआ है हमने पूरी गिरदावरी स्पेशल गिरदावरी कराई है हमारे हर्याना में गयारा सो क्रोड़ रुपे से उपर मुआज़ा दे रहे हैं और अब हम एक मेने के अंदर कोशिश करें कि कि पंदरा मैं तक सारे मौवज़े हमारे बढ़ जाएं और जो छोटी राशी के मौवज़े हैं उसमें भी तैकिया कि हम 500 रुपे से नीचे प्रतियकर किसी को इससे नीचे मौवज़ा नी चाकनी मिलेगा नियूनतम 500 रुपे जरूर मिलेगा अब मैं आता हूँ दूसरे एक बड़े मुद्दे पर जो बात युवाओं की है क्टर साब क्योंकि हरियाना एक ऐसा राज जहां पर भरतियां बड़े का आने पर हुई लेकिन बड़तियों पर अगर मैं कोड के रो की बात करूँ तो वो भी सबसे ज़्यादा मामने रहे हैं कैसे युवाओं को आप यकीन दिलाएंगे कि आप उनके लिए बेहतर रोजगार के साथना सिर्फ तयार कर रहे हैं बलकि रोजगार मिलने के बाद उसे ही चिंता रही होगी कि कुछ वार्ष के बाद कुछ महीने के बाद कहीं कोट का डंडा तो नहीं चलेगा पहली बात ये कोट का डंडा क्यों चलता है बैक डोर एंट्री से दी गई नोकरियां जिसको एक पार्शलिटी के रूप के अंदर और लोगों को रोजगार दिया गया रोजगार जिसको चाहिए वो उस परकार के सब इन निताओं के इन पायटियों के चक्र में फसता है जिसके कारण से उसको गलत काम भी करके अपने रोजगार लेना पड़ता है लेकिन इसमें जो दोश है वो सरकारों का निताओं का राया के बैक डोर एंटिय से इतनी बड़ी नोकरियां क्यों दी गई क्या उसमें भर्तिया नहीं हो सकती थी हो सकती थी आज हम ऐसी जितनी नौक्रियां हैं सब को एक सिस्टम से हमने स्टाफ सर्विस सेलेक्शन बूर्ड का गठन किया है और बहुत जल्दी उनकी सब नौक्रियों काम करने वाले हैं लगबग तेरा हजार नौक्रियां उसके केंदर का उसर मिलें थी हे इस इंडिस्ट्री को बढ़ने जा रहे हैं हमरी पालिसी रस्ट्र पालिसी हैं दूजार पंदरा मही तक आने वाली हैं हम उसके बहुत छुट-छुट बड़े उदियो सब के माद्यम से नौक्रियों के इतने अफर पैदा करेंगे जिसमें से हर एक यूवक को नौकरी करने के लिए काम में वसाय चलाने के लिए नौकरी करने के लिए यह सब काम करेंगे अगर हमारे यूवक यदि किसी कला में प्रोविंड नहीं है वो ट्रेंड नहीं है उसके लिए हमारी केंदर सरकार की योजनाए बहुत बनी है जिसमें स्किल डॉयल बेक उस पार कुछ और अहम मुद्ध कुछ और अहम सवाल और सीधे जवाब मुकूमंत्री कटर साथ से आप देख रहे हमारा खास कारिकम तरकष और आज हम बात कर रहे हैं हरियाना के मुकूमंत्री कटर साथ साथ से कर्षाब एक और बड़ा मुद्दा जो आता है वो है जिस तरीके से हरियाना की पोजिशनिंग है मैं कहूं कि राजधानी के ठीक निकट सुरक्षा एक बड़ा मुद्दा है महिलाओं को लेकर बेटियों को लेकर आप जब सत्ता में आए आपने कई जगों पर इस तरह के वक्त भी अभाशन दिये जिसमें ये साफ कहा गया कि जो पहले की नीतियां थी उससे कुछ रुक आपका अलग होगा और जादा कड़ा रुक आपने अपनाने की सलाह भी दी किस तरीके से इस मसले पर आपकी सरकार आगे बढ़ेगी और मैंने जो बात कही है एक्टम साफ कही है कोई विरोध का विशह नहीं रहा जहां तक महिलाओं की सुरक्षा है या बेटियों की संख्या जो कम हो रही है नहीं हमारे प्रधान मंतरी नेंदरावी मोधी जैसी पानी पत में आये और बेटी बचाओ बेटी पड़ाओ का जो अभ्यान लिया उसे भ्यान की शुरूआत की उसी दन से हमने ये तैय किया हरियाना की जन्डर रेशो यह बराबर की होनी चाहिए और जब तक नहीं होती तब तक हम इन प्रोग्राम्स को पूरा तरीके से लागू करेंगे उसमें हमने कई योजना बनाई बेटी बचाओ बेटी पड़ाओ के विहान के अंतर गात लाडली योजना का जो एक योजना तक्सी में था उसको हमने पहली बेटी और तीसरी बेटी इस पर भी थोड़ा फॉर्म बदल करके उसको लागू किया है पहली बेटी के अफसर पर भी जनम के बाद पचीश जार रप्या बैंक में जमा कराया जाएगा ताके ठारा साल के बाद एक लाक रुपया उसको मिलना चाहिए ऐसे ही अनुस्य जाती और जो बीपियल के लोग हैं तीसरी बेटी के जनम पर भी हला कि हमारी पापुलिशन पॉलिसी के फिर दो सकता है लेकिन फिर भी जब तक जेंडर रेशो बराबर के नहीं होती तब तक तीसरी बेटी पर भी ये पॉलिसी मारी जारी रहेगी ताकि परवार के उपर बेटी का बोज आर्थिक बोज ना पड़े और क्योंकि महिलाओं के खिलाफ अत्याचार को लेकर मैं कहूं या फिर रिष्टों को लेकर जो फैसले रहे हैं कुछ खाब पंचाथ उस पर क्या होगा रुकाब का मैंने बार बार कहा है खाब पंचाथों का जातक विशा है कभी कोई ऐसे फैसले नहीं किये जिसको महिला विरोधी कह सकते हैं या कोई ऐसे किसी परकार के कोई भी जो फैसला हुआ हुआ है और महलाओं की सुरक्षा के दिश्टी से ही किया गया है जो कुछ परंपराएं गाउं की रहती हैं उस पंचायत की रहती हैं उस खित्र की रहती हैं उन परंपराओं को माननता उन पंचायतों के माद्यम से मिलती है ऐसा कोई भी विश्यानी जो कानून सम्मत न रहा हो हाँ यदि कोई भी पंचायत खाब पंचायत या किसी प्रकार का कोई भी संग्ठन कानून जो दी कोई बात करता है वो असानी होगा उसको कभी भी सरकार सहन नहीं करेगी जो भी फैसले हो या फिर जो भी सला हो या मश्विरा हो वो कानून के दैरे में अगर रहकर है तो उसको मानता में देखी क्योंकि आपकी जो विरोधी हैं वो शायद इस तरह की बात भी करते हैं कि खटर साब के आने के बाद जो खाप पंचायत थी उनको एक तरीके से वैदता दे दी गई उनको एक लीगल स्टैंपिंग कर दी गई है लीगल स्टैंपिंग कभी नहीं हुई क्योंकि समाज के अंदर बहुत ऐसी संस्थाएं काम करते हैं जो परमपरागत होती है लीगल संस्थाएं तो जो हमारे आँ समीधान के अंदर लिखा उसी को होती है ये परमपरागत चीजे आखिर समाज के अंदर परमपराएं कुछ होती हैं विरादरियां होती हैं खापें होती हैं या कोई क्षेतर के भी कुछ नो कुछ ऐसे सिस्टम बन जाते हैं अब हमारे बहुत संस्था हैं व्यपार के साब से भी बनती हैं खेती के साब से सब तरह के बनते हैं आखिर समाज के साब से किसी समाज ने अपना कोई शुदारातमा कारकम लागू करने के लिए कोई अपने पंचायत बनाई है तो उसमे इल्लीगल नहीं है अगर वो समिधान समद नहीं है तो इल्लीगल कमसेक मन नहीं है ऐसी संस्था हैं अपसी सहमती से कोई गुर्व बनाते हैं और संस्था हो को माद्दम से अगर कहीं कुछ सुधारात में कारकम किया जाते हैं तो उसका स्वागत है मुझे याद पड़ता है कि चुनावी रेलियों के दिम्यान एक बड़ी बात कही जा रहे थी करप्शन को लेकर मैं इस फिर बड़े मुद्धे पर लोट रहा हूँ कि आपकी रेलियों में भी ये कहा गया कि जो करप्शन है वो हरियाना की रगों में यानि कि सिस्टम में सरीके से कोल दिया गया है इसे दूर करने के लिए एक बड़ी डोस की जरूरत है इस सिस्टम को किस डोस के जरीए आप दुरस्त करेंगे बहुत बड़ा आपने एक प्रशन पूछा है और एक बहुत वी हमारे लिए चिंता की ये बात है कि हमको करप्शन दूर करना तो उसका रोड मैप क्या होगा देखिए पहला विश है करप्शन का एक साइकल है करप्शन के समय में बात्चित होती है वो करते हम क्या करें हमको ऊपर देना पड़ता है अब उपर के लोग नहीं करेंगे तो फिर इन से उपर तो कौन भगवान है पहला फैक्टर है अपील दूसरा फैक्टर है संसकार हमारी शिक्षा और संसकार ये ये हमने लागू किये तो समाज में एक मानस में जाएगा बरिस्टाचार गलत चीज़ है हमको नहीं करना है संसकार हमसे बरिस्टाचार रुखता है थोड़े लोग बच्चते हैं ना वो अपील से मानते हैं ना वो संसकार से मानेंगे वो वित्यारी उनके नहीं होगी उसके लिए फिर कानून अपना काम करेगा लाएंडर अडंड़ अडंड़ लोग कहते हैं कि खटर साब की जो छवी है खटर साब का जो रुक होता है वो अधिकारियों के प्रतिया फिर नोकरशाहों को लेकर थोड़ा नरम देखता है इसके कारण है कारण क्या है कि जिन परिवारों की बाते पहले कही जाती हैं वो परिवार अपनी कुछ बुराईयों को छुपाने के लिए अपनी कमियों को छुपाने के लिए अपने गलत कामों को छुपाने के लिए उस पर करूल करते रहे हैं खुद अपने आप बचे रहेंगे और अधिकारियों के ओपर करमचारियों के ओपर डंडा चला करके हम ठीक करेंगे so that अपने आपको जंता में सिद्ध कर सके हम ठीक हैं हमारा कहना इससे ठीक नहीं होता है जंता भी सब देखती है अधिकारी भी सब देखते हैं करमचारी भी देखते हैं उपर लोग ब्रस्टाचार करके डंडा देखाएंगे तो ब्रस्टाचार बंद नहीं हो सकता ब्रस्टाचार तब बंद होता है अपने आपको आदर्श के रूप में रखेंगे आदर्श रख 80-90% लोग तोड़ते हैं तो फिर चाहे लाइड ओर है चाहे वो रिस्टाचार है चाहे कुछ भी है 80-90% लोगों पर कानून कभी काम निकलता है मैं समझता हूँ कि जब लोग हम मिलेंगे बैठेंगे तो मेरी इस बात से कोई नाराज नहीं होगा ऐसा मेरा विश्वास है क्योंकि इस प्रदेश में पहली अबारे सा है जबकि गय जाट समधाय से कोई शक्स मुखमंती बना है बहले ही मैं कहूं कि राजनीत में जातियों के आधार पर बटवारा ठीक नहीं है लेकिन हकीकत है इस देश की अब विकास के साथ सा जो दूसरे तमाम पैमाने हैं उन जातियों को अब उसे तवज्व नहीं मिल लहीं जिनको पहले मिला करती थी क्योंकि आप उस जातियों से नहीं आते देखे जातियों पर तवज्जव देना न देना ये कोई अजंडा नहीं रहना चाहिए अजंडा होना चाहिए कि शाषन का जो काम है सरकार का का जो काम है वो है जो deprived of है किसी चीज से वन्चित है जिसकी आवशकता है जो कमजोर है जो पीडित है उनकी तरफ ध्यान देना चाहिए हम जातियों पर ध्यान दे करके इस जातिवादी राजनिती के करने के कारण से पूरे समाज का भरा नहीं कर सकते समाज का हित नहीं कर सकते समाज का हित करना है तो जो वंचित है उसकी सेवा करेंगे उसको आगे बढ़ाएंगे निंदाना ग है कि जाते ही का तरीके से मुझे चलना होता तो मुझे सूट नहीं करता उस गाहों को अगर कहा है और उस गाहों के लोगों नगवान किया है जो भी विचार से Guess है और उस आधार पर हम अपने उसın गाहों के अदर की जातेवाधी प्लिटिक्स नहीं आने देंगे एक गाउं मेरा अगर वो ठीक होता तो वहां से किलने फैलाएगा अब तक हमने देखा है कि जो तमाम मुखमंत्री होते हो किसी भी राजी में हो वो अपने इलाके अपने गाउं अपने लोगों के लिए कुछ खास विधाएं देते हैं लेकिन आपके गाउं के लोग उस गाउं बजली के बिल भरे में ने डिपार्टम्ट से पता किया तो हमारे गाउं के रिकाउरी बढ़ गई है और अभी हम एक नई योजना चलाने जा रहे हैं हमारा गाउं जगमक गाउं उस हमारा गाउं जगमक गाउं में जो गाउं जो फीडर के गाउं बिल पूरे भरेंगे, रेलाइशन पूरा होगा, लास जो है, लाइन लास या जिस परकार के लासिज होते हैं, वो खतम हो जाएंगे, यानि पचीस परसंट का जो एक नॉर्म है, उस नॉर्म के अंदर आ जाएंगे, तो उन सब गाओं को 24 घंटे बिजली देंगे, यह जो जनाम चलाने वाले हैं, बाकी सब जो 11 घंटे ले रहे हैं, उनको मिलेगी, लेकिन इस परकार के गाओं हमारे सारे वाने के लिए तयार हैं, ऐसे हमारे जो इन्फरमेशन हैं, एक और शेत्र है, जिसको लेकर हरियाना के एक विशेश पहचान रही है, वो है खेल कूद में लेकर, लेकिन अच्छा हो, आखिर खेल की जो उत्पत्ती हुई है, वो इसी में से हमारा व्याम हो, खेलो, निरोगी बने, स्वस्त बने, और स्वस्त निरोगी बन करके अपने काम को ठीक से लागू करें, एक भाग, दूसरा भाग, इन खेलों के माद्दियम से, जो अच्छे खेलाड़ पर, जो खेलेंगे, उनको सम्मान, उनको अवार्ड, उनको वो सारे हमने घोशित किया है, उनको जितना भी सम्मान देना हो, गम सकते हैं, एक आखरी स्वाल के टरसाब चलते हैं, हर शक्स के अपना सपना होता है, अपने राज्जी को लेकर, जब आप मुक्मंत्री बने, क जो आपको आज लगता है कि उसे होना चाहिए, तब वो अब तक कोई सरकार नहीं कर पाई, जो आपके प्रूंख एजेंडे पर हो, हम राजलितिक लोग बोलते रहे हैं सरकार आपके दौर, और ये सरकार आपके दौर एक ऐसा नहरा बना, जिसको कम से कर मेरी जो कलपना है उसके ओपर अभी तक यहां हरी रणा में तो किसी ना लागू कर नहीं कोशन नहीं की है, अब हम लागू कर रहे हैं, कि सरकार का कोई आदमी वो जनता के पास जाए उसकी तकलीफ पूछे, या उसको तकलीफ की जानकारी मिले तो उसके घर में जाकर कर दूर करे, अभी क्य प्रेशानियां होती है, पीड़ा बहुत होती है उसको, इन सब पीड़ाओं को ना जहले हमने उसको उल्टा शुरू किया है, क्या सेम इंडो, पहला जिला के अंदर पुराओ, जिला के अंदर के बाद इसको हम सब्डिजन लेवल पर लेकर जाएंगे, ब्लॉक लेवल पर जाएंगे, ग्राम में ग्राम सची वाले, हर ग्राम पंचायत के अंदर एक सची वाले बने, और उस सची वाले में वहीं उनको वो सारी स्विधाय मिलें, जो उनको चंडिगर में आके छोट-छोटे कामों के लिए आना पड़ता है, ताकि अगर जाना है, तो हमारा नेता जाएगा गाओं में, हमारा विधायक जाएगा गाओं में, हमारा धिकरी जाएगा, हमारा डीसी जाएगा, हमारा वीडियो जाएगा, वो गाओं में जाकर के अपनी ग्राम सबाओं की मीटिंग करें, आपकी क्या तकलिफ है, कहीं भी किसी प्रकार के काम करने के लिए, पैसा उनको नहीं मिलता जिने की तकलीफ है, वो पैसा कर्चते हैं, तो जिनको पैसा मिलता है, उनका दाइत्व है, कि लोगों के घर में जाकर के काम करें, इस दिशान बढ़ेंगे, कितने समय में कितना समय लेगा, इसके चर्णबत तरीके से आगे बढ़ने का करकम बनाएं तेले विलकुल उमीद है, और हमारी शुब कमना आपके साथ हैं, कि आप इस अपने को जुरूर पूरा करें, और हमसे बाचीत करने के लिए करें साथ बहुत दो शुक्रिया आपका